नमस्ते विद्यार्थियों, आज हम कक्षा नौ कृतिका पुस्तक का पहला पाठ पढ़ने जा रहे हैं। फणीश्वरनाथ रेणु ने सूखे और बाढ़ के ऊपर कुछ मार्मिक रिपोर्ताज लिखे हैं, जिनमें से एक है इस जल प्रलय में। सन 1975 में जब वे पटना में रहते थे, तब प्रलयंकारी बाढ़ ने पटना को अपनी चपेट में ले लिया था। लेखक स्वयं भुक्तभोगी रहे थे। शायद इसी कारण उस कठिन आपदा के समय की मानवीय मजबूरी और यातना को उन्होंने इस पाठ में अत्यंत प्रभावशाली ढंग से वर्णित किया है। पाठ को हम कुछ हिस्सों में बांट सकते हैं। सबसे पहले पटना में बाढ़, फिर लेखक का दुखी होना, बाढ़ की तैयारी, लेखक का अनुभव और फिर बाढ़ का सामना। लेखक कहता है कि मेरा गाँव ऐसे इलाके में है जहाँ पर हर साल पश्चिम, पूरब, दक्षिण की कोसी, पनार, महानंदा और गंगा की बाढ़ से पीड़ित प्राणियों के समूह आकर पनाह लेते हैं। कहने का मतलब ये है कि बिहार के कुछ क्षेत्रों में ये मुख्य नदियाँ आती हैं और इन नदियों से प्रभावित होकर के लेखक और उसके आसपास के क्षेत्रों के लोग अपने अपने घरों को छोड़ कर के एक सुरक्षित जगह पर जाते हैं। सावन भादों में ट्रेन की खिड़कियों से विशाल और सपाट परती भूमि ऊँची और खाली बीहड़ वाली ज़मीन के ऊपर गाय, भैंस, बैल, बकरों के हजारों झुंड-मुंड देखकर ही लोग बाढ़ की विभीषिका, उसके भयंकरता का अंदाज़ा लगाते हैं। परती क्षेत्र में जन्म लेने के कारण अपने गाँव के अधिकांश लोगों की तरह मैं भी तैरना नहीं जानता था। यानी लेखक का जो घर था या गाँव था, वो ऐसे स्थान पर था जहाँ पर बाढ़ का पानी कम आता था या नहीं आता था। इसलिए लेखक को भी इस बात का एक्सपीरियंस नहीं था, अनुभव नहीं था कि तैरा कैसे जाना चाहिए। किंतु दस वर्ष की उम्र से पिछले साल तक बॉय स्काउट, स्वयंसेवक और राजनीतिक कार्यकर्ता अथवा रिलीफ वर्कर की हैसियत से बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में काम करता रहा हूँ। और लिखने की बात, हाई स्कूल में बाढ़ पर लेख लिखकर प्रथम पुरस्कार पाने से लेकर के धर्मयुग में धर्मयुग एक पत्रिका है, उसके अंदर कथा दशक के अंदर बाढ़ की पुरानी कहानियों, कहानी को नए पाठ के साथ प्रस्तुत कर चुका हूँ, जिनमें से कुछ रिपोर्ताज हैं। जय गंगा, जो उन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस में लिखा, डायन कोसी, जो 1948 में लिखा, हड्डियों का पुल, वो भी 1948 में लिखा। ये छुटपुट रिपोर्ताज के अलावा वो कहते हैं कि मेरे कई उपन्यासों में बाढ़ की विनाश लीलाओं के अनेक चित्र अंकित हुए हैं। किंतु गाँव में रहते हुए बाढ़ से घिरने, बहने या उसमें फंसने या उसे भोगने का अनुभव कभी नहीं हुआ। वह तो पटना शहर में सन उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ, जब 18 घंटे की लगातार बारिश के कारण पुनपुन का पानी राजेंद्र नगर, कंकनबाड़, कंकनबाग, कंकड़बाग और बाग और अन्य निचले हिस्सों में घुस आया था। अर्थात बाढ़ को मैंने भोगा है शहरी आदमी की हैसियत से। इसलिए इस बार जब बाढ़ का पानी प्रवेश करने लगा तो पटना का पश्चिमी इलाका छाती भर पानी में डूब गया। तो हम घर में ईंधन, आलू, मोमबत्ती, दिया सलाई, पीने का पानी और कंपोज की गोलियाँ जमा करके बैठ गए और प्रतीक्षा करने लगे बाढ़ के आने की। सुबह सुना राजभवन और मुख्यमंत्री निवास प्लावित हो गया, मतलब डूब गया है, भर गया है। दोपहर में सूचना मिली कि गोलघर जल से घिर गया है। ये सूचना बांग्ला में उनकी भाषा, जो बांग्ला भाषा है, उनके अंदर ये लिखा गया था कि जानो गोल घर डूबे गए छे। और पाँच बजे तक कॉफ़ी हाउस जाने के लिए, शहर का हालचाल मालूम करने के लिए मैं निकला तो रिक्शे वाले ने हंस करके कहा कि अब कहाँ जाइएगा, कॉफ़ी हाउस में तो अब ले पानी आ गया होगा, अब तो वो डूब गया होगा। तो चलो पानी कैसे घुस गया है वही देखना है, ऐसा कह कर के हम रिक्शा पर बैठ गए। साथ में नई कविता के एक विशेषज्ञ व्याख्याता आचार्य कवि मित्र भी थे, जो मेरी अनवरत लगातार और अनर्गल बेकार की इन गद्यमय स्वगोक्ति जो आपस ही आपस में मैं बोले जा रहा था, उससे वो बोर नहीं हो रहे थे। रास्ते में motor, scooter, tractor, motorcycle, truck, टमटम, साइकिल, रिक्शा के ऊपर और पैदल लोग पानी देखने जा रहे हैं। लोग पानी देख करके लौट रहे हैं। देखने वालों की आँखों में जुबान के ऊपर एक ही जिज्ञासा है कि पानी अब तक कहाँ आ गया है।
और लौट कर के आते हुए, लौटते हुए लोगों की जो बातचीत है कि फ्रेजर रोड तक आ गया है, आ गया क्या, पार कर लिया क्या, क्या श्री कृष्णापुरी में, क्या पाटलिपुत्र कॉलोनी कॉलोनी में, क्या बोरिंग रोड पर, क्या इंडस्ट्रियल एरिया का तो पता ही नहीं है। अब तक तो भट्टाचार्य जी रोड पर भी पानी आ गया होगा, छाती भर पानी है, वुमेंस कॉलेज भी डूबने पर आ गया है, आ गया कुछ मतलब जो लोग आ रहे थे वे सब इसी तरह की बातें कर रहे, करते आ रहे थे। जब हम कॉफ़ी हाउस पहुँचे तो कॉफ़ी हाउस बंद कर दिया गया था। सड़क के किनारे पर एक मोटी डोरी की शक्ल में गेरुआ झाग फेन में उलझा पानी तेज़ी से सरकता आ रहा था। मैंने आचार्य जी, मैंने कहा, आचार्य जी आगे जाने की ज़रूरत नहीं, वो देखिए आ रहा है मृत्यु का तरल दूत। ये अच्छा प्रश्न भी है और ये मृत्यु का तरल दूत किसको कहा, तो इसका उत्तर यहीं बनेगा। आतंक के मारे मेरे दोनों हाथ बरबस जुड़ गए। सब है डर के वजह से प्रणाम निवेदन में मेरे मुँह से कुछ टूटे फूटे से शब्द निकल रहे थे कि हाँ मैं बहुत कायर और डरपोक भी हूँ। तो वापस चलने का इरादा कर लिया। तो रिक्शा वाला थोड़ा बहादुर है, वो कहता है कि चलिए ना थोड़ा और आगे चलते हैं। तो भीड़ में एक आदमी था, वो कहने लगा ये रिक्शा करंट बहुत तेज़ है, मतलब पानी की स्पीड बहुत तेज़ है, आगे मत जाओ। मैंने रिक्शे वाले से अन्य भरे स्वर में कहा, रिक्वेस्ट की कि भैया लौटा ले, आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है। रिक्शा मोड़ करके हम अप्सरा सिनेमा हॉल के बगल से गांधी मैदान की ओर चल रहे थे। पैलेस होटल और इंडियन एयरलाइंस दफ्तर के सामने पानी भर रहा था। पानी की तेज़ धारा पर लाल हरे नियन विज्ञापन की परछाइयाँ सैकड़ों रंगीन सांपों की सृष्टि कर रही थी। मतलब वो जो साइन बोर्ड लगे हुए थे, विज्ञापन लगे हुए थे, उनकी परछाइयाँ पानी में तैर रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे रंग बिरंगे सांप दिखाई दे रहे हैं। गांधी मैदान की रेलिंग के सहारे हज़ारों लोग खड़े दिख, देख रहे थे। दशहरा के दिन रामलीला के राम के रथ की प्रतीक्षा में जितने लोग रहते हैं उससे कम नहीं थे। गांधी मैदान के आनंद उत्सव, सभा सम्मेलन और खेल कूद की सारी स्मृतियों पर धीरे धीरे जैसे वो गेरुए रंग का एक कवर चढ़ गया हो, आच्छादित हो रहा था। हरियाली के ऊपर शनै शनै पानी फिरते देखने का अनुभव सर्वथा नया था। इसी बीच एक अधेड़ मुस्टंड और गंवार ज़ोर ज़ोर से बोल रहा, बोल उठा, कि दानापुर जब डूब रहा था तो पटनिया बाबू उलट कर देखने भी नहीं आए। अब बूझो। तो मैंने अपने आचार्य कवि मित्र से कहा कि पहचान लीजिए, यही है वो आम आदमी जिसकी खोज पर हर साहित्यिक गोष्ठियों में, सभाओं के अंदर चर्चा होती रहती है। उसके वक्तव्य में दानापुर के बदले उत्तर बिहार और कोई भी बाढ़ग्रस्त ग्रामीण क्षेत्र को जोड़ करके समझा जा सकता है। शाम के साढ़े सात बज चुके। आकाशवाणी के पटना केंद्र से स्थानीय समाचार प्रकाश प्रसारित हो रहा था। पान की दुकानों के सामने खड़े लोग चुपचाप कान लगा करके इस समाचार को सुन रहे थे और समाचार कुछ इस तरह से था कि पानी हमारे स्टूडियो की सीढ़ियों तक पहुँच चुका है, किसी भी क्षण स्टूडियो में प्रवेश कर सकता है। ये समाचार वाकई दिल दहला देने वाला था। कलेजा धड़क उठा। मित्र के चेहरे के ऊपर भी डर की रेखाएँ उभरी, किंतु हम तुरंत ही सहज हो गए। यानी हमारे आ, हमारे चेहरे के ऊपर चेष्टा करके हम अपने आप में सहजता लेकर के आए, क्योंकि हमारे चारों ओर कोई भी परेशान नज़र नहीं आ रहा था। पानी देखकर लौटते हुए लोग आम दिनों की तरह हंस बोल रहे थे, बल्कि आज तनिक कुछ ज़्यादा ही उत्साहित थे। दुकानों में थोड़ी हड़बड़ी थी। नीचे के जो सामान थे उनको ऊपर रखा जा रहा था। रिक्शा हो, टमटम, ट्रक, टेंपो पर सामान लाद करके ले जा रहे थे। खरीद बिक्री बंद हो चुकी थी। पान वालों की बिक्री अचानक बढ़ गई और आने वाले संकट से कोई भी प्राणी आतंकित दिखाई नहीं दे रहा था। पान वाले के आदमकद आईने में <clears throat> एक बड़े से आईने के में उतने लोगों के बीच हमारी ही सूरतें मुहर्रमी सी, डरी डरी सी, मातम मना, मनाती हुई सी नज़र आ रही थी। मुझे लगा कि अब हम यहाँ थोड़ी देर भी ठहरेंगे तो वहाँ खड़े लोग किसी भी क्षण ठठा करके ज़ोर से हमारे ऊपर हंस सकते थे। हो सकता वो कहने लगे, ज़रा इन बुज़दिलों का हुलिया तो देखो, क्योंकि वहाँ ऐसी ही बातें चारों ओर से उछाली जा रही थी। बस एक बार डूब ही जाए। धनुषकोटि एक जगह का नाम है, उसकी तरह पटना भी लापता हो जाए कहीं, सब पाप धुल जाएगा। चलो गोल घर के मुंडे पर ताश की गड्डी लेकर बैठ जाएँ। कोई कहता, अरे बिस्कोमान की बिल्डिंग की छत पर क्यों नहीं? हाँ भाई, यही अच्छा मौका है। इनकम टैक्स वालों को इसी मौके पर काले कारे कारोबारियों के घर के ऊपर छापा मारना चाहिए। उधर उधर राजेंद्र नगर चौराहे के ऊपर मैगजीन कॉर्नर की आखिरी सीढ़ियों के ऊपर पत्र पत्रिकाएँ पहले की तरह बिछी हुई थी। सोचा एक सप्ताह की खुराक एक साथ ले लूँ, पर क्या क्या लूँ? हेडली चेंज नहीं, या फिर एक ही सप्ताह में फ्रेंच जर्मन सिखा देने वाली किताब या योग सिखा देने वाली कोई सचित्र किताब। मुझे इस तरह किताबों को उलटते पलटते देखकर दुकान का नौजवान मालिक कृष्णा पता नहीं क्यों मुस्कुराने लगा। किताबों को छोड़ करके कई हिंदी और बांग्ला और अंग्रेजी की सिने पत्रिकाएँ लेकर के मैं लौटा। अपने मित्र को विदा करते हुए कहा कि पता नहीं कि कल हम कितने पानी में रहें। बहरहाल जो कम पानी में रहेगा वो ज़्यादा पानी में फंसे मित्र की सुधि लेगा, उसको याद करेगा। उधर मैं फ्लैट में पहुंचा ही था कि जनसंपर्क की गाड़ी भी लाउड स्पीकर से घोषणा करती हुई राजेंद्र नगर पहुँच चुकी थी। और हमारे गोलंबर उस बिल्डिंग के पास कोई भी आवाज़ चारों ओर बड़े ब्लॉक की इमारतों से टकरा करके चार बार प्रतिध्वनित होती है। सिनेमा और लॉटरी की प्रचार गाड़ी यहाँ पहुँचते ही भाइयों पुकार करके क्षण के चुप हो जाती है। फिर वही आवाज़ भाइयों की, भाइयों भाइयों भाइयों, इस तरह से वो आवाज़ पूरे अपार्टमेंट में गूंजती है। एक अलमस्त जवान रिक्शा चालक है जो अक्सर रात के सन्नाटे में सवारी पहुँचा करके लौटते समय इसी गोलंबर के पास में आकर के गाता है तो उसकी आवाज़ इसी तरह से गूंजती है। गोलंबर के पास जनसंपर्क की गाड़ी से ऐलान किया जाने लगा कि भाइयों, ऐसी संभावना है कि बाढ़ का पानी रात के करीब बारह बजे तक लोहानीपुर, कंकनबाड़, कंकड़बाग, बाग, राजेंद्र नगर में घुस जाए, अतः आप लोग सावधान हो जाएँ। अब ये जो सावधान हो जाएँ की पंक्ति है, ये बार बार गूंजने लगी। मैंने अपने गृह स्वामिनी से पूछा कि गैस का क्या हाल है, तो कहती हैं कि बस उसी का तो डर है, अब ख़त्म होने वाला है। असल में सिलेंडर में मीटर वूटर तो कोई ऐसी कोई चीज़ होती नहीं है कि पता ही नहीं लग जाए, लेकिन अंदाज है कि एक या दो दिन कोयला है, स्टोव है, मगर केरोसिन एक ही बोतल है, फ़िलहाल के लिए बहुत है। बाढ़ का भी यही हाल है कि मीटर वूटर की तरह कोई चीज़ से ना होने से पता ही नहीं चलता कि कब आ धमके। मैंने कहा कि सारे राजेंद्र नगर में सावधान सावधान ध्वनि कुछ देर गूंजती रही। ब्लॉक के नीचे की दुकानों से सामान हटाए जाने लगे। मेरे फ्लैट के नीचे दुकानदार ने पता नहीं क्यों इतना कागज़ इकट्ठा कर रखा था कि उसने आग लगा दी, आग अलाव सुलगा दिया, हमारा कमरा धुएँ से भर गया। सारा शहर जगा हुआ था। पश्चिम की ओर कान लगाकर सुनने की चेष्टा करता हूँ। हाँ, पीर मुहानी या सालिमपुरा या अहरा या जनक किशोर नवल किशोर रोड की ओर से कुछ हलचल की आवाज़ें आ रही हैं। लगता है कि एक डेढ़ बजे रात तक पानी राजेंद्र नगर में पहुंचेगा। इधर मैं सोने की कोशिश करता हूँ, लेकिन नींद आएगी भी नहीं, कंपोज की टिकिया भी नहीं। कुछ लिख लूँ, पर लिखूँ क्या? कविता? और शीर्षक क्या लिखूँ? बाढ़ आकुल प्रतीक्षा। हम्म।
नींद नहीं, स्मृतियाँ आने लगी, पुरानी यादें आने लगी और चलचित्र के बेतरतीब दृश्यों की तरह वो आने लगी। मुझे याद आने लगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में मनिहारी, जो कि उस समय पूर्णिया था, अब कटिहार जिला बन गया है। इसके इलाके में गुरुजी जो उनके स्वर्गीय श्री सतीनाथ भादुड़ी के साथ गंगा मैया की बाढ़ से पीड़ित क्षेत्र में हम गाँव नाव के ऊपर जा रहे हैं। चारों ओर पानी पानी है। दूर एक द्वीप जैसा बालूचर दिखाई पड़ा। हमने कहा कि वहाँ चलकर जरा चहलकदमी करके टांगे सीधे कर लें। तो भादुड़ी जी कहते हैं, किंतु सावधान, ऐसी जगहों पर कदम रखने से पहले मत भूलना कि तुमसे पहले ही वहाँ हर तरह के प्राणी शरणार्थी के रूप में मौजूद मिलेंगे। सचमुच चींटे, चींटी से लेकर सांप, बिच्छू, लोमड़ी, सियार तक यहाँ पनाह ले रहे थे। भादुड़ी जी की हिदायत थी कि हर नाव के ऊपर पका ही घाव, क्योंकि पानी में पैर की उंगलियाँ सड़ जाती हैं तो तलवों में घाव हो जाता है, उसकी दवा दिया सलाई की डिबिया और केरोसिन रहना चाहिए। सचमुच हम जहाँ जाते खाने पीने की चीज़ों से पहले पकाई घाव की दवा, दिया सलाई की मांग होती। ऐसे ही याद आया उन्नीस सौ उनचास, उस बार महानंदा की बाढ़ से घिरे बापसी थाना के गाँव में हम पहुँचे। हमारी नाव के ऊपर रिलीफ के डॉक्टर साहब थे। गाँव के कई बीमारों को नाव पर चढ़ाकर कैंप में ले जाना था। एक बीमार नौजवान के साथ उसका कुत्ता भी कुई कुई करता हुआ नाव पर चढ़ गया। तो डॉक्टर साहब कुत्ते को देख कर के भीषण भयभीत हो गए, डर गए और चिल्लाने लगे, अरे कुकुर नहीं, कुकुर नहीं, कुकुर को भगाओ। तो बीमार नौजवान छप से पानी में कूद गया। को कहने लगा, हमारा कुकुर नहीं जाएगा तो हम भी नहीं जाएगा। फिर कुत्ता भी छपाक से पानी में गिर गिरा। तो हमारा आदमी नहीं जाएगा तो हम भी नहीं जाएगा। अब परमान नदी के बाढ़ में डूबे हुए एक मुसहरी मुसहरों की बस्ती में हम राहत बांटने के लिए गए। खबर मिली थी कि वे कई दिनों से मछली चूहों को झुलसा करके खा रहे हैं, किसी तरह से बस वो जी रहे हैं। किंतु टोले के पास जब हम पहुँचे तो आश्चर्य हुआ, ढोलक मंजीरे की आवाज़ आई। जान कर के देखा तो एक ऊँची जगह मचान बना करके स्टेज बना रखा है और वहाँ बलवाई नाच हो रहा है। लाल साड़ी पहन करके काला कलोटा नटुआ दुल्हन का हाव भाव दिखला रहा था, यानी कि यही वो धानी है जो घर छोड़ करके मायके भागी जा रही है और उसका घरवाला उसको मना करके राह में लौटाने के लिए गया हुआ है। इस पद के साथ ढोलक की तेज ताल बजने के ऊपर वो गाता है, नाचता है। कीचड़ में लथपथ भूखे प्यासे नर नारियों के झुंड भी मुक्त खिलखिलाहट लहरें लगती हैं। हम रिलीफ बांट कर भी ऐसी हँसी उन्हें दे सकेंगे क्या? बलवाही नाच की बात उठते ही मुझे अपने परम मित्र भोला शास्त्री की याद पता नहीं क्यों आ जाती है। वो ये हुआ कि एक बार उन्नीस सौ सैंतीस में सिमरवनी शंकरपुर में बाढ़ के समय नाव को लेकर के लड़ाई हो गई थी। मैं उस समय बालचर मतलब बॉय स्काउट में था। गाँव के लोग नाव के अभाव में केले के पौधों का भेला बना करके, छोटी सी नाव बना करके काम चला रहे थे। वहीं जमींदार के लड़के नाव के ऊपर हारमोनियम तबला लेकर के और झिंझिर विहार मतलब जल विहार करने के लिए निकल पड़े। अब हुआ ये कि गाँव के नौजवानों मिल करके एक उस, उसकी नाव छीन ली, थोड़ी मारपीट भी हुई। और जब उन्नीस सौ सड़सठ में पुनपुन का पानी राजेंद्र नगर में घुस आया था तो एक नाव के ऊपर कुछ सजे धजे सजे धजे युवक युवतियों की टोली किसी फ़िल्म में देखे हुए कश्मीर का आनंद घर बैठे लेने की योजना से निकली हुई थी। नाव के ऊपर स्टोव जल रहा था, केतली चढ़ी हुई है, बिस्कुट के डब्बे खोले हुए थे। एक <clears throat> लड़की प्याली में चम्मच डाल करके एक अनोखी अदा से नेस्कैफे पाउडर को मथ रही है, एस्प्रो बना रही है। शायद दूसरी लड़की बहुत मनोयोग से सचित्र और रंगीन पत्रिका पढ़ रही थी। एक युवक दोनों पाँवों को फैला करके बाँस की लग्गी में नाव को चला रहा था। दूसरा युवक पत्रिका पढ़ने वाली लड़की के सामने अपने घुटनों के ऊपर कोहनी टेक करके मानो कोई फ़िल्म का डायलॉग बोल रहा है। पूरे वॉल्यूम में बजते हुए ट्रांजिस्टर के ऊपर गाना बज रहा था। हवा में उड़ता जाए मेरा लाल दुपट्टा मलमल का। हमारे ब्लॉक के पास गोलंबर में जब वो नाव पहुँची थी कि अचानक चारों ब्लॉक के छतों के ऊपर लड़कों ने एक ही साथ में किलकारियाँ, सीटियाँ और फप्तियों की मज़ाक की वर्षा कर दी। इस गोलंबर में किसी भी आवाज़ की प्रतिध्वनि मंडरा करके गूंजती ही है। तो सब मिलाकर स्वयं ही जो ध्वनि संयोग हुआ, उसे बड़े से बड़े गुणी संगीत निर्देशक बहुत कोशिश करने के बावजूद भी नहीं कर पाते। उन फूहड़ युवकों की सारी एग्जीबिशन बिजनेशन तुरंत छूमंतर हो गई। युवतियों के रंगे लाल लाल होठ काले पड़ गए। नाव पर अकेला ट्रांजिस्टर था जो पूरे दम के साथ गा रहा था। खैर, ढाई बज गए हैं, मगर पानी अब तक नहीं आया। लगता है कहीं अटक गया। जहाँ तक आना था वो आकर के रुक गया। या हो सकता है किनारों के ऊपर लड़ते हुए इंजीनियरों की जीत हो गई होगी, या फिर कोई दैवीय चमत्कार हो गया। नहीं तो पानी भी जाएगा तो किधर से, रास्ता तो इधर से ही है। चारों ब्लॉकों के पास सभी फ्लैटों की रोशनी जल रही है, बुझ रही है, सभी जगे हुए हैं। कुत्ते रह रह करके सामूहिक रुदन करते हैं और उन्हें राम सिंगार की मंडली चुप करा देती है। मुझे अचानक अपने उन मित्रों और स्वजनों की याद आई जो कल से ही पाटलिपुत्र कॉलोनी या कोई कृष्णपुरी कॉलोनी में, बोरिंग रोड में <clears throat> ये जल में घिरे हुए हैं। जितेंद्र जी, विनीता जी, बाबू भैया, इंदिरा जी, पता नहीं कैसे हैं, किस हाल में। शाम को एक बार पड़ोस में जाकर टेलीफोन के लिए चौंका उठाया और बहुत देर तक नंबर डायल करता रहा। उधर सन्नाटा था।
कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। बिस्तर पर करवट लेते हुए फिर एक बार मन हुआ कि कुछ लिखना चाहिए, लेकिन क्या लिखना चाहिए? कुछ भी तो संभव नहीं। क्या ज़रूरी है कुछ लिखा नहीं जाए? फिर स्मृतियों को जगाऊं तो अच्छा, पिछले साल अगस्त में जब नरपतगंज थाना चकरदाहा गाँव के पास छाती भर पानी में खड़ी एक आसन्न प्रसवा, मतलब ब्याह ब्याह ने बच्चे को जन्म देने वाली गाय टुकुर टुकुर देख रही थी। नहीं, अब भूली बिसरी बात याद नहीं। बेहतर है मैं अपनी आँखें मूंद करके सफ़ेद भेड़ों के झुंड को देखने की चेष्टा करूँ। वो सुंदर सफ़ेद उजले भेड़ के झुंड, किंतु क्या करूँ, सभी उजले भेड़ अचानक काले हो गए। बार बार आँखों को खोलता हूँ, मूंदता हूँ, काले को उजला करना चाहता हूँ, लेकिन भेड़ों के झुंड भूरे हो जाते हैं। कुछ समझ में नहीं आ रहा। अचानक मुझे जगाया गया। घड़ी देखी तो ठीक साढ़े पाँच बज रहे थे, सवेरा हो चुका था। तो आ रहे लो, आ रहा है, आ रहा है, पानी आ गया है, इस तरह के आवाज़ें सुन रही, आवाज़ सुनाई दी। आँखें मलता हुआ उठा। पश्चिम की ओर थाना के सामने सड़क पर मोटी डोर की शक्ल में मुँह में झाग फेंक लिए पानी आ रहा है, ठीक वैसा ही जैसा शाम को कॉफ़ी हाउस के पास देखा था। पानी के साथ साथ चलता हुआ किलोल करता हुआ बच्चों का एक दल था जो उधर पश्चिम दिशा, पश्चिम दक्षिण के कोने पर दिनकर अतिथिशाला से और आगे की बस्ती के पास के बच्चे क्यों कूद रहे हैं? नहीं, बच्चे नहीं, पानी कूद रहा है, वहाँ मोड़ है इसलिए पानी कूद रहा है। और उधर ब्लॉक नंबर एक के पास पुलिस चौकी के पिछवाड़े पीछे की जगह पर पानी का पहला रेला आ चुका है। ब्लॉक नंबर चार के नीचे सेठ की दुकान के बाएँ बाजू में लहरें नाच रही है। अब मैं दौड़कर छत पर गया। चारों ओर शोर था, कोलाहल, कलरव, चीख पुकार और पानी की आवाज़ें। लहरों का नर्तन हो रहा था। सामने फुटपाथ को पार कर अब पानी हमारे पीछे की ओर सशक्त होकर बहने लगा। गोलंबर के गोल पार्क के चारों ओर पानी नाच रहा है। आ गया है, आ गया है। पानी बहुत तेज से बढ़ रहा है, चढ़ रहा है, स्पीड बहुत तेज है। सोन नदी का पानी है, नहीं नहीं, गंगा जी का है। आ गया है। सामने की दीवार की ईंटें जल्दी जल्दी डूबती जा रही हैं। बिजली के खंभे का काला हिस्सा लगभग डूब गया है। ताड़ के पेड़ का तना लगभग डूबता ही जा रहा है। यदि इस समय मेरे पास कोई मूवी कैमरा होता या अगर मेरे पास कोई टेप रिकॉर्डर होता तो बाढ़ तो मैं बचपन से देखते आया हूँ, किंतु पानी का इस तरह से आना कभी नहीं देखा था। अच्छा हुआ जो रात को नहीं आया, नहीं तो भय के मारे न जाने मेरा क्या हाल होता। और देखते ही देखते पूरा गोल पार्क डूब गया, हरियाली खत्म हो गई। अब हमारे चारों ओर पानी नाच रहा था, भूरे रंग के भेड़ों के झुंड का जैसा पानी, और ये पानी तेज़ी से फैल रहा है।
उधर वो चाय वाले की झोंपड़ी चली गई। काश इस वक्त मेरे पास एक मूवी कैमरा होता या टेप रिकॉर्डर होता तो क्या होता। अच्छा है, कुछ भी नहीं है। कलम थी और वो भी चोरी हो गई थी। अब फ़िलहाल मेरे पास कुछ नहीं है। तो बाढ़ की खबर सुनकर लोग किस तरह की तैयारी करने लगे? बाढ़ की खबर सुनकर लोग अपनी दैनिक जीवन की आवश्यक वस्तुओं को इकट्ठा करने में जुट गए। वे ईंधन, आलू, मोमबत्ती, माचिस, सिगरेट, पीने का पानी, दवाइयाँ आदि जमा करने लगे ताकि बाढ़ आने पर वे अपनी ज़रूरी आवश्यकताओं को पूर्ति कर सकें। बाढ़ की सही जानकारी लेने और बाढ़ का रूप देखने के लिए लेखक क्यों उत्सुक था? चारों तरफ़ से तरह तरह की खबरें आ रही थी। राजभवन और मुख्यमंत्री निवास तक डूबने की खबर आ गई। गोलघर जल से घिर गया था, कॉफ़ी हाउस में भी पानी भर गया था। ये सब सुनी सुनाई बातें थी। लेखक पानी को अपनी आँखों से देखने के लिए उत्सुक थे। वे अफवाहों पर ध्यान न देकर स्वयं जानकारी प्राप्त करना चाहते थे। सबकी ज़ुबान पर एक ही जिज्ञासा, पानी कहाँ तक आ गया है? इस कथन से जनसमूह की कौन सी भावनाएँ व्यक्त होती हैं? कि चारों तरफ़ से तरह तरह की खबरें आ रही थी। सबकी ज़ुबान के ऊपर एक ही जिज्ञासा थी कि पानी कहाँ तक आ गया है। तो इस कथन से ये पता चलता है कि जनसमूह का स्वभाव जिज्ञासु है। सभी के मन में बाढ़ की स्थिति से अवगत होने की जिज्ञासा उत्पन्न हो रही थी। सभी जानना चाहते थे कि बाढ़ का पानी कहाँ तक आ गया है और उनके यहाँ कब तक पहुँच जाएगा। वे बाढ़ से बिना डरे पानी की गति एवं स्थिति को जानना चाहते थे। मृत्यु का तरल दूत किसे और क्यों कहा गया? एक मोटी रस्सी के आकार में गेरुआ झाग फेन को उलझा पानी, फेर में उलझा पानी तेज़ी चला रहा था। लेखक ने अपने मित्र से कहा कि देखो, मृत्यु का तरल दूत आ रहा है। पानी तरल होता है और पानी का तेज प्रवाह मौत का संदेश लेकर आता है, अपने साथ सभी को बाहर ले जाता है, इसलिए मृत्यु का, उसे मृत्यु का तरल दूत कहा गया। आपदाओं से निपटने के लिए अपनी तरफ़ से कुछ सुझाव दें तो बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है। अत्यंत अत्यधिक वर्षा होने से नदी में पानी बढ़ जाता है तो इसलिए बाढ़ आती है। इससे निपटने के लिए दीर्घकालिक और तात्कालिक उपाय अपनाने की आवश्यकता है। पानी के निकास की उचित व्यवस्था होनी चाहिए और बचाव कार्यों का प्रबंध वर्षा ऋतु के आने से पहले ही कर लेना चाहिए। नाव, दवाइयों का प्रबंध, खाद्य सामग्री की उचित मात्रा, लोगों को प्राथमिक चिकित्सा का प्रशिक्षण देना, ये तमाम कार्य हमें कर लेने चाहिए। घर के लिए आवश्यक और वस्तुओं, ज़रूरत की चीज़ों को पहले से संग्रहित कर लेना चाहिए। ये दानापुर जब डूब रहा था तो पटनिया बाबू उलट करके देखने भी नहीं गए। अब बूझो, इस कथन के द्वारा लोगों की किस मानसिकता पर चोट हुई है? तो इस कथन के माध्यम से पता चलता है कि अभी भी लोगों की मानसिकता ईर्ष्या से भरी हुई है। ग्रामीण और शहरी लोगों में अंतर है। शहरी लोग स्वार्थी हैं और आत्मकेंद्रित हैं। गाँव में बाढ़ आई तब शहरी लोगों ने उनकी कोई सहायता नहीं की। उन लोगों ने उस क्षेत्र की तरफ़ देखा भी नहीं और उसकी खबर भी नहीं ली। इसलिए गाँव के लोगों ने शहरी लोगों की उपेक्षा की थी। खरीद बिक्री बंद हो चुकने पर पान की बिक्री क्यों बढ़ गई थी? बाढ़ आने की खबर सुनकर के दुकानों में हड़बड़ी मच गई। नीचे का सामान ऊपर रखने लगे। खरीद और बिक्री बंद हो गई, लेकिन पान वाले की दुकान बंद नहीं हुई थी, बल्कि वहाँ पर अच्छी खासी भीड़ जमा हो गई थी। उसके पास रेडियो या ट्रांजिस्टर था। लोगों के मन में जानने की उत्सुकता थी कि बाढ़ का पानी कहाँ तक आ गया है और समाचार सुनने के लिए लोग पान वाले की दुकान पर इकट्ठा होने लगे। समाचार सुनने के साथ साथ वो पान भी खा रहे थे, इसलिए खरीद बिक्री बंद हो चुकने के बाद भी पान की बिक्री बढ़ गई थी। जब लेखक को एहसास हुआ कि उसके इलाके में भी पानी घुसने की संभावना है तो उसने क्या क्या प्रबंध किए? तो उसने ईंधन, मोमबत्ती, दिया सलाई की डिबिया, कंपोज की गोलियों का प्रबंध कर लिया था। बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में कौन कौन सी बीमारियों के फैलने की आशंका होती है? हैजा, टाइफाइड, मलेरिया, क्षय, वायरल आदि बीमारी फैलने की आशंका रहती है। <clears throat> नौजवान के पानी में उतरते ही कुत्ता भी पानी में कूद गया। दोनों ने किन भावनाओं के वशीभूत होकर ऐसा किया? बाढ़ग्रस्त क्षेत्र में बीमार लोगों को इलाज हेतु जाने के लिए नाव का प्रयोग किया गया। नाव पर एक बीमार नौजवान अपने कुत्ते के साथ चढ़ा तो डॉक्टर को अच्छा नहीं लगा कि कुत्ता भी नाव में आए, तो वह नाव बीमारों के लोगों के लिए थी। उन्होंने कुत्ते को ले जाने से मना कर दिया तो बीमार नौजवान कुत्ते के बिना जाने को तैयार नहीं हुआ। वो नाव से उतर गया तो कुत्ता भी पानी में कूद गया। इससे दोनों के आपसी प्रेम भाव का पता चलता है। कुत्ते की स्वामी भक्ति और नौजवान के पशु प्रेम की जीवंत भावना उजागर होती है। दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं। अच्छा है, कुछ भी नहीं, कलम थी वो भी चोरी चली गई।
अच्छा है, कुछ भी नहीं मेरे पास। मूवी कैमरा, टेप रिकॉर्डर आदि की तीव्र उत्कंठा होते हुए भी लेखक ने अंत में उक्त कथन को ही क्यों कहा? तो बाढ़ के दृश्य को देख लेखक सोचता है कि उनके पास में एक मूवी कैमरा या कोई टेप रिकॉर्डर होता तो वो सब कुछ उसमें कैद कर लेता। बाढ़ तो वे बचपन से देखते आए थे, पर पानी का इस तरह से आना उन्होंने पहली बार दे, देखा था। वो सोचते हैं कि अच्छा हुआ कि पानी रात में नहीं आया, नहीं तो डर के मारे उनका बुरा हाल हो जाता। देखते ही देखते सब कुछ पानी में डूब गया था। तो काश उनके पास में कोई मूवी कैमरा होता या टेप रिकॉर्डर होता तो ज़्यादा अच्छा होता। पास में कलम थी, वो भी चोरी हो गई थी। अंत में लेखक सोचता है कि अच्छा ही हुआ कि उनके पास कुछ भी नहीं है, क्योंकि तब वे बाढ़ के दृश्यों को कैमरे में या कलम के द्वारा कैद करने में लग जाते और उस जीवंत घटना का वास्तविक अनुभव उन्हें नहीं हो पाता। इन चीज़ों के अभाव के कारण ही उनका सारा ध्यान उसे महसूस करने में लगा, जो कैमरे से कहीं ज़्यादा अच्छा था।